साथियों, आज मैं आपके साथ बात कर रहा हूं कि EPFO का interest rate fiscal year 22-23 के लिए क्या रहने वाला है। अभी इकोनॉमिक टाइम्स में एक न्यूज छपी जिसके आधार पर इसकी संभावना 8%, 8% रहने की काफी बनती जा रही है और उसके हिसाब से 25 और 26 मार्च को एक मीटिंग होगी जिसमें EPFO बोर्ड मीटिंग में यह तय किया जाएगा कि यह रेट क्या हो। इसके लिए मैं कुछ आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी देना चाहता हूं। नंबर वन, यह मीटिंग 25-26 को होगी। नंबर दो, इसकी संभावना बहुत अधिक है कि यह 8% रहे। नंबर तीन, पिछले फिस्कल ईयर का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वह 8.1% था, जो पिछले चार दशकों में सबसे कम था। उससे पहले यह 8.5% लोएस्ट लेवल पर रहा था। नंबर तीन, 2015-16 से EPFO ने जो incremental corpus आ रहा था उसको इन्वेस्ट इक्विटीज में करना प्रारंभ किया था और उस समय यह निश्चित किया गया था कि फर्स्ट ईयर में 5%, दूसरे वर्ष में 10% और उसके बाद सभी वर्षों में यह 15% जमा किया जाएगा। अभी तक यह incremental corpus का जो रेशो है यह लगभग 1.5 लाख करोड़ जमा किया जा चुका है इक्विटीज में और यह दोनों प्लेटफॉर्म पर, चाहे वो Nifty है या Sensex है, दोनों में जमा किया जा रहा है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 8% क्यों, यह लोगों के दिमाग में क्वेश्चन आता है। अभी इतना ही, जब कोई अधिक जानकारी मिलेगी आपके साथ फिर हाजिर होंगे। इससे अधिक आप जानना चाहते तो आप मुझे या मेरी संस्था वीके डायनामिक लीडरशिप सेंटर को लिखिए। हम दोनों का प्रयास है कि हम आपकी इस तरह की जानकारी यथा समय यथा रूप में आपके साथ साझा करें। आपके सहयोग के लिए हम आभारी हैं।